तमिल पुत्ताडू के बहुत बहुत शुब कामना है ये आप सब का प्यार है मेरे तमिल भाईयों बहनों का स्थे है कि आज आपके बीच मुझे तमिल पुत्ताडू को सेलिब्रेट करने का मोका मिल रहा है पुत्ताडू प्राचिन्ता में नविन्ता का पर्व है इतनी प्राचिन तमिल संस्कृती और हर साल पुत्ताडू से नई उर्जा लेकर आगे बढ़ते रहने की ये परंपरा वाकई अध्भूत है यही बात तमिल नाडू और तमिल लोगों को इतना खास बनाती है इसलिए मुझे हमेशा से ही इस परंपरा के प्रती आकर्शन भी रहा है और इससे एक भावात्मक लगाओ भी रहा है मैं जब गुजरात में था तो जिस मनिनगर विधान सबा सीट से मैं M.L. था बहुत बड़ी संख्या में तमील मूल के वो लोग वहां रहते थे वो मेरे मद्दाता थे वो मुझे M.L. भी बढ़ाते थे और मुझे मुझे मुख्यमद्री भी बढ़ाते थे और उनके साथ जो मैंने पल बिताए वो हमेशा मुझे याद रहते है ये मेरा सोभाग्य है कि जितना प्यार मैंने तमिल नाडू को किया है तमिल लोगों ने हमेशा उसे और ज्यादा करके मुझे वापिस लोटाया है साथियों आज हादी के 75 वर्ष पूरे होने पर इस बार लाल कीले से मैंने अपनी विरासत पर गर्व की बात कही थी जो जितना प्राचिन होता है वो उतना ही ताइम टेस्टेड भी होता है इसलिए तमिल कल्चर और तमिल पीपल ये दोनों स्वभाव से ही इतनल भी है ग्लोबल भी है फ्रम चिन्नाई टो केलिफोनिया फ्रम मदुराई टो मेलबॉन फ्रम कोईम्ठूर टो केम्टाउन फ्रम सेलाम टो सिंगपोर लेह प्रम मिल खुझााई रॿखास्तुर लेह इन प्रम्टन टो के दोunnागे करीट विविच्वत टान। टॉर प्टन। ग्टनाउन्स विव्ट टार जवंब ग्रून तमिल से वर्ल मूल ग्टन्ट आणिः प्रम प्रम के is proud of this Tamil literature is also widely respected the Tamil film industry has given some of the most iconic works to us साथियों फ्रीडम श्रगल में भी तमिल लोगों का योगदान बेहत महत्वकुन रहा है आजाति के बाद देश के नवनिर्माण में भी तमिल नाडू के लोगों की प्रतिभाने देश को नई उंचाई दी है सी राजगोपालाचारी और उनकी फिलोसफी के बिला क्या आधुनिक भारत की बात पुरी हो सकती है के कामराज और सोशल वेलफ़ेर से जुड़े उनके काम उसको हम आज भी याद करते हैं ऐसा कौन सा युवा होगा जो डॉक्टर कलाम से प्रेरित न हुआ हो मेडिसीन लोग और एकेडेमिक्स के शेत्र में तमिल लोगों का योगदान अतुलनिय है मैं मन की बात में भी अक्सर तमिल नाडू के लोगों के कितने ही योगदानों की चर्चा कर चुका हूँ साथियों भारत दुनिया का सबसे प्राचिन लोगतंत्र है मदरब डेमोकरिसी है इसके पीछे अनेक हिस्टोरिकल रेफरेंस है अनेक अकाट्टे साक्ष है इन में से एक एहम रेफरेंस तमिल नाडू का भी है तमिल नाडू में उत्तीर मेरुल नाम की जगब बहुत विशेश है यहां ग्यारा सो से बारा सो साल पहले के एक सिलालेक के उसमें भारत के डेमोकरिटिक वेल्यूज की बहुत सारी बाते लिखी हुई है आग भी पढ़ सकते हैं यहां जो सिलालेक मिला है वो उस समय वहां की ग्राम सभा के लिए एक स्थानिय समिधान की तरह है इसमें बताया गया है कि एसेमली कैसे चलनी चाहिए सदस्यों का क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए सदस्यों को चुनने की प्रक्रिया क्या होनी चाहिए इतना ही नहीं उस यूगमा भी उन्होंने ताय किया है कि डिस्क्वालिफिकेशन कैसे होता है सेक्डो साल पहले की उस विवस्ता में लोग तंत्रका बहुत बारिक्यों के साथ विवरों नहीं मिलता है साथ क्यों तमिल संस्कृति में ऐसा बहुत कुछ है जिसने एक राश्टर के रूप में भारत को गड़ा है आकार दिया है जैसे हमारे चेन्ने से 70 किलोमेटर दूर 70 किलोमेटर दूरी पर कांची पुरम के पास तिरू मुकुडल में बैंक्टेश पेरुमाल मंदीर है चोल सामराज्य के दौरान बना ये मंदीर भी करीब करीब 1100 साल पुराना है इस मंदीर में ग्रेनाइट पत्थरों पर लिखा है कि कैसे उस समय वहाँ 15 बेड का हस्पिटल मोजूद था 1100 साल पुराने पत्थरों पर जो इंस्क्रिप्शन है उनमें मेडिकल प्रोसिडर्स के बारे में लिखा है डॉक्टरों को मिले वाली सेलरी के बारे में लिखा है हर्बल ड्रस के बारे में लिखा हुआ है 1100 साल पुराना हेल केर से जुड़े ये सिलाले तमिल नाडू की भारत की बहुत बड़ी विरासत है साथियों मुझे आद है कुछ समय पहले जब मैं चेस अलिम्पियार के उद्गाटन के लिए तमिल नाडू गया था वहां मैंने तिरुवारूर जिले के प्राचिन शिव मंदिर का जिक्र किया था ये बहुत प्राचिन चतुरंग बल्लब नाथर मंदिर चेस के खेल से जुड़ा हुआ है ऐसे ही चोल सामराज्य के दोरान तमिल नाडू से अन्ने देशों तक व्यापार होने के कितने ही उलेख मिलते हैं भाई और भाणो एक देश के रुप में ये हमारी जिम्मेदारी थी कि हम इस विरासत को आगे बढ़ातें गर्व के साथ इसे दुनिया के सामने रखतें लेकिन पहले क्या हुआ आप जानते हैं अब आप सबने ये सेवा करने का सोभागे मुझे दिया है मुझे आज है जब मैंने उनाइटेड नेशन्स में भाषा में तमिल से कोट किया था तब देश और दुनिया के कई लोगों ने मुझे मैसेज करके खुशी जताई थी मुझे जापना जाने का आउसर मिला था स्री लंका में जापना जाने वाला मैं भारत का पहला प्रदान मंत्री था स्री लंका में तमिल कम्यूनिटी के वेलफेर के लिए वहां के लोग लंबे समय से मदद का इंतजार कर रहे थे हमारी सरकार ने उनके लिए भी कई काम किये तमिल लोगों को घर मना कर दिये जब वहां गरह प्रवेश का समारो हो रहा था तब एक बड़ा ही दिल्चर्श पायोजन भी हुआ था जैसे तमिल परंपरा है गरू प्रवेश से पहले गर के बाहर लकडी पर दूज उबालने का एक कारकम होता है मैंने उसमें भी हिस्सा लिया था और मुझे आद है जब वो वीडियो तमिल में तमिल नाडू में देखा गया इतना मेरे पती प्यार बरसाया गया डगर डगर पर आप अनुभाव करेंगे कि तमिल लोगों के साथ तमिल नाडू के साथ मेरा मन कितना जुड़ा हुआ है तमिल लोगों की निरंतर सेवा करने का एभाव मुझे नई उर्जा देता है साथियों आप सभी को जानकारी है कि हाली संपन हुआ काशी तमिल संगवं कितना सफल रहा इस कारकम में हमने प्राचिन्ता नविन्ता और विवितता को एक साथ सेलिब्रेट किया इन आयोजनों में तमिल साहित्त के सामर्त के भी दर्शन हुए है काशी में तमिल संगमम के दोरान कुछी समय में हजारों रुपिये की तमिल भासा की पुस्तके बिक्री हुई थी तमिल सिखाने वाली पुस्तकों के लिए भी वहाँ जबर्दस क्रेश था हिंदी भासी छेत्र में और वह भी आज डिजीटल यूग ऑनलाइन की दुनिया ऐसे समय काशी में हिंदी भासी लोग तमिल कितामों को इस तरह पसंद किया जाना हजारों रूपिये की तमिल की किताबे खरीदना ये हमारे देश के सांसकूर्तिक कनेक की सबसे बड़ी ताकत है दोस तो मैं मानता हूँ तमिल लोगों के बिना काशी वासियों का जीवन दूरा है और मैं काशी वासी हो गया हूँ और काशी के बिना तमील के लोगों का जीवन भी अधुरा है ये आत्मियता जब कोई तमील नारू से काशी आता है तो सहज ही दिखाई देती है काशी का साउसद होने के नाते ये मेरे लिए और भी गर्व की बात है मैंने देखा है कि काशी में जो नवका चलाने वाले लोग है शायद ही कोई ऐसा नवका चलाने वाले मुलेगा जिसको तमील के पचास सो बाक्य बोलना ना आता हो इतना वहाँ पर मिल जो है ये भी हम सभी का सवभाग है कि बनारज हिंड्यू इनिवर्सिटी में सुपरमन्यम भारती जी के नाम पर एक चेर की स्थापना की गई है सुपरमन्यम भारती जी ने काफी समय काशी में बिताया था काफी कुछ वहाँ से सीखा था ये भी पहली बार हुआ है कि काशी विश्वनाद मंदी ट्रस्ट के ट्रस्टियों में काशी विश्वनाद मंदीर का ट्रस्ट बहुत पुराना है पहली बार पहली बार काशी विश्वनाद ट्रस्ट का ट्रस्टी तमिल नाडू के एक महाशई को बना दिया गया है ये भी प्यार है ये सारे प्रयास एक भारत, स्वेश्ट भारत की भावना को मजबूत करने वाले हैं साथियों तमिल लिटरेचर से हमें अतीत के ज्यान के साथ ही बविश के लिए प्रयरणा भी मिलती है तमिल नाडू के पास तो ऐसा लिटरेचर है जिसमें से काफी कुछ 2000 साल से भी ज़्यादा पुराना है जैसे की संगम लिटरेचर से पता चला कि एंशियन तमिल नाडू में कई तरह के मिलेट्स स्री अन्न उप्योग में लाए जाते थे प्राचीन तमिल साहित्य अगना नूरू में मिलेट्स के खेतों के बारे में लिखा गया है महान तमिल कवित्री अवयार अपनी एक सुन्दर कविता में स्वादिष्ट वर्गू अरिसी छोरू इसके बारे में लिखती है आज भी अगर कोई ये पुष्टा है कि भगवान मुरूगन को नईवियत के रूपे कौन सा भोजन पसंद है तो जबा मिलता है तेनूम तेने इवामूम आज भारत की पहल पर पूरी दुनिया मिलेट्स की हमारी हजारो वर्थ पुराणी परंपरा से जूड रही है मैं चाहूंगा कि आज हमारा एक न्यू यर रिजॉलुशन मिलेट्स से भी जुड़ा हो हमारा रिजॉलुशन होना चाहिए कि मिलेट्स को हम वापस अपने खान पान में जगर देंगे और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करेंगे साथियों अपसे कुछ देर मैं यहां तमिल कलाकारों की पर्फॉर्मंस भी होने वाली है यह हमारी कला और संस्कृति की समर्द विरासत का भी प्रतीख है यह हमारा कर्तब है कि हम इसे पूरी दुनिया तक लेकर जाएं इसे शोकेस करें साथि इन आठ फॉर्म्स का कैसे समय के सार्विस्तार हो हमें इस पर भी ध्यान देना चाहिए आज की युवापीडी में यह जितना जादा पॉपलर होंगे उतना ही वो इसे नेक्स जनरेशन को पास करेंगे इसलिए युवाओं को इस कला के बारे में बताना उन्हें सिखाना यह हमारा सामुहिक दाइत्व है और मुझे खुशी है कि आज का यह आयोजन इसका भी एक बहत्रिन उदारन बन रहा है भाई और भेनो आज हादी के अमरित काल में हमारी यह जिम्बेदारी है कि हम अपनी तमिल विरासत के बारे में जाने और देश और दुनिया को गर्व के साथ बताएं यह विरासत हमारी एक्ता और राश्ट्र प्रधम की भावना का प्रतीख है हमें तमिल कल्चर लिट्रेचर लेंग्वेज और तमिल ट्रेडिशन को निरंतर आगे बढ़ाना है इसी भावना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ एक बार फिर आप सब को पुतांडू की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और मुर्गुन जी का भी धनिवाद करता हूँ का आज मुझे इस महत्वकुन अवसर में सरीख होने का मोका दिया आप सब को बहुत बहुत सुभकामना है धनिवाद